Good morning students. Last time पे हम लोगों ने पढ़ा था रीति काल, ठीक है? भक्ति काल और रीति काल के बाद आता है नेक्स्ट काल आधुनिक काल, ठीक है? आधुनिक काल की समय सीमा है सन 1843 से आज तक, ठीक है? आधुनिक काल को कई अन्य नामों से जानते हैं, जैसे गद्य विकास काल। गद्य मतलब जो आप गद्य साहित्य पढ़ते हो उसके विकास का काल कहते हैं, पुनर्जागरण काल कहते हैं। और ये जो है आधुनिक काल में जो है राष्ट्रीय आंदोलन प्रारंभ हो गए थे, मतलब जब देश में क्रांति चल रही थी उस समय के काल को आधुनिक काल की शुरुआत मानी जाती है। मतलब देश में जब एक दूसरे से लोग संगठन होने लगे थे, देश में क्रांति की एक लहर हो गई थी, उस समय आधुनिक काल के जो कवि थे उन्होंने देश के विकास के लिए रचनाएँ लिखना प्रारंभ कर दिया था। समाज सुधार पर रचनाएँ लिखी गई, धर्म सुधार पर लिखा गया और नवीन विषयों पर कविताएँ लिखने लगे थे। इसके साथ साथ पद्य में नवीन शैलियों का जन्म हो गया, नई नई शैली आने लगी। आधुनिक काल, गद्य काल, नवीन विकास का काल, पुनर्जागरण काल आदि इन नामों से आधुनिक काल को जाना जाने लगा, ठीक है। फिर आधुनिक काल जो है हिंदी काव्य के अनुसार गद्य विकास काल के आधार पर भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग, नई कविता युग और प्रगतिवादी युग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। गद्य विकास काल में आपने पढ़ा है कि गद्य विकास काल को छह कालों में बांटा गया है। पूर्व भारतेंदु युग, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग, छायावादोत्तर युग और आधुनिक युग, ठीक है। तो उसी में आपने लास्ट ईयर भी पढ़ा था भारतेंदु युग। भारतेंदु युग की शुरुआत जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम से की गई है और इन्हें आधुनिक हिंदी साहित्य का जन्मदाता माना जाता है, ठीक है। इस काल में खड़ी बोली भाषा का प्रयोग हुआ है। काव्य की भाषा जो रही है वो ब्रज भाषा रही है। छंदों में नवीनता आई है। काव्य में स्वदेश प्रेम, समाज सुधार, प्रकृति चित्रण आदि विषयों को समावेश किया गया था। भारतेंदु काल के जो प्रमुख कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र और श्रीधर पाठक। द्विवेदी युग की शुरुआत जो है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर की गई है। इसकी समय सीमा सन 1900 से 1922 ईस्वी तक है, ठीक है। कुछ किताबों में 1918 भी लिखा है, लेकिन सन 1900 से 1922 ईस्वी तक द्विवेदी युग की शुरुआत हुई है। और हजारी वो सॉरी महावीर प्रसाद द्विवेदी जो है इस युग के सूत्राधार है, मतलब इस युग की शुरुआत करने वाले आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी है। इन्होंने कविता में नवीन एवं आधुनिक प्रवृत्तियों का समावेश किया, ठीक है। खड़ी बोली का स्थान प्राप्त हुआ जो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र में भी था। इसी तरह इस काल के जो कुछ प्रमुख कवि हैं उसमें है मैथिली शरण गुप्त हैं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं, राम नरेश त्रिपाठी हैं। आप सबको पता है कि ये सभी कवि जो है मैथिली शरण गुप्त हैं, राम नरेश त्रिपाठी है, ये राष्ट्र कवि हैं, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है द्विवेदी युग के बाद आता है छायावादी युग। छायावादी युग 1919 से 1938 तक, कुछ किताबों में 1922 से 1938 तक मिलेगा, ठीक है। द्विवेदी युग के बाद छायावादी युग का आरंभ हुआ। छायावादी युग जो है वास्तव में छायावादी युग के प्रमुख कवियों में आपके आते हैं जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, निराला और महादेवी वर्मा। ये छाया देवी युग के जो है, छायावादी युग के चार स्तंभ माने जाते हैं और इन्होंने काव्य में जो था प्रकृति का मानवीकरण, रहस्य भावना, सौंदर्य भावना, श्रृंगार प्रेम पर आधारित और वेदना, करुणा आदि पर अपनी रचनाएँ लिखी हैं, ठीक है। इसमें पंत जो है ये प्रकृति के कुशल चितेरे माने जाते हैं, मतलब इन्होंने प्रकृति पर वर्णन किया है। महादेवी वर्मा जो है ये करुण प्रधान है, मतलब ये इन्होंने दुख से संबंधित, करुणा से संबंधित रचनाएँ इस काल में ज्यादा लिखी हैं। उसके बाद इस काल में व्यक्तिक अनुभूति की प्रधानता रही है, मतलब व्यक्तिगत विचार ज्यादा प्रस्तुत किए गए हैं, सौंदर्य रहा है, श्रृंगार, प्रेम, वेदना, करुणा आदि की भावना जो है इस काल में बहुत ही प्रबल रही है। फिर नेक्स्ट है प्रगतिवादी युग। प्रगतिवादी युग जो है 1938 से 1943 तक, ठीक है, कहीं कहीं 1947 भी है। इसके इसको छायावादोत्तर युग के नाम से भी जाना जाता है। छायावाद के बाद काव्य की अतिशय हो गई, मतलब जो व्यक्ति आया उसने कविता लिखना प्रारंभ कर दिया। विद्रोह की भावना हो गई, मतलब जो देश की स्थिति चल रही थी, जो कवि थे उन्होंने विद्रोहात्मक स्थिति लिखी। जैसे आप जानते हैं कार्ल मार्क्स की जो स्थिति, कार्ल मार्क्स जो था ब्रिटिश शासक का राइटर था, उसने साम्यवाद पर लिखना आरंभ कर दिया। मतलब साम्यवाद की सामाजिक स्थिति देश की क्या थी, समानता क्या थी, विषमता क्या थी, और एक नए युग का संचार कर दिया, मतलब प्रगतिवादी युग। मतलब देश की जनता जो थी वो अपने इंसाफ के लिए जागरूक हो गई, मतलब जनता को जागरूक करने वाले काव्य लिखने लगे। जैसे कार्ल मार्क्स ने दर्शन को आधार बनाकर रोटी, कपड़ा, मकान और मजदूरी की समस्या को अपने काव्य का आधार बनाया, जबकि कार्ल मार्क्स जो था वो आपका ब्रिटिश राइटर था, ठीक है, उसने भी इसी तरह की समस्याओं को अपने काव्य का आधार बनाया, ठीक है। प्रगतिवादी कवि में आपके जैसे रामधारी सिंह दिनकर है, ये भी राष्ट्रीय कवि हैं, शिवमंगल सिंह सुमन आधुनिक काल के कवि, नरेश शर्मा और बालकृष्ण शर्मा है। क्लियर। फिर नेक्स्ट आता है प्रयोगवादी युग। प्रयोग का मतलब होता है जिस काल में हम चल रहे हैं उसके आधार में उस समय की जो वास्तविक रचनाएं थी वो प्रयोग के आधार पर आधारित थी। प्रयोगवादी युग का आरंभ जो है 1943 से अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक से माना जाता है। कहते हैं कि प्रयोगवाद में जो प्रसिद्ध कवि आए थे सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय जो है, इनका पूरा नाम यह है, याद रखिएगा, कभी कभी पूछ लेते हैं कि अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय।
इनके जो संरचना, रचना थी, तार सप्तक के नाम से जाना जाता है। और इनमें तार सप्तक में जो सात कवि हैं, गजानंद माधव मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण प्रभाकर माचवे, गिरिजा कुमार माथुर तथा रामविलास शर्मा है। इस काल में जो सबसे ज़्यादा था, घोर व्यक्तिकता थी, यथार्थवादी था। यथार्थवादी का मतलब है जैसा समाज में हो रहा था, अगर समाज में शोषण हो रहा था तो शोषण पे था, अगर जनता जागरूक हो रही थी तो जनता की जागरूकता के लिए रचनाएँ लिखी जा रही थी। कुंठा और निराशा भी लोगों में जागृत हो रही थी कि बार बार देश को आज़ाद कराने का प्रयास करते थे, लेकिन लोग असफल हो रहे थे। इस तरह की जो देश की स्थिति चल रही थी, उसी पर अज्ञेय जैसे कवियों ने अपनी रचनाएँ लिखना आरंभ कर दिया। क्लियर है? फिर नेक्स्ट है नई कविता। नई कविता का मतलब है कि प्रयोगवादी काव्यधारा ही विकसित होकर नई कविता के रूप में आई। ये एक पार्ट प्रयोगवादी का अलग कर दिया गया है, लेकिन ये उसी में है। मतलब सन उन्नीस के बाद की जो रचनाएँ हुई हैं, तार सप्तक के बाद वाली इक्यावन, फिर बावन, तिरपन, चौवन के बाद जो रचनाएँ हुई हैं, वो सभी नई कविता के युग के नाम से जानी जाती है। ठीक है, डॉक्टर उन्नीस, सॉरी, सन उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर जगदीश गुप्ता और रामस्वरूप चतुर्वेदी ने नई कविता के नाम से काव्य का सृजन किया या काव्य संकलन प्रकाशित किया। इस युग में वर्तमान जीवन के सभी स्तरों का यथार्थ चित्रण किया गया। यथार्थ का मतलब होता है वास्तविक, और यही बात प्रयोगवादी की भी थी कि प्रयोगवाद में भी वास्तविक चित्रण किया गया था। भाषा की नई शैली का जन्म हुआ, नई कला के साथ साथ नए रोचक तथ्यों को उजागर किया गया। इस काल के प्रमुख कवि रहे हैं जगदीश गुप्त, कुंवर नारायण, सर्वेश्वर दयाल, केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, धर्मवीर भारती और अज्ञेय। अज्ञेय आपको पता है कि ये प्रयोगवादी के भी कवि हैं। क्लियर है? यहाँ पर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा चैप्टर।